बटकाव दो चीज़ों चाता है, सजीव और दिर्जीर, दिर्जीर चीज़ से आया हुआ बटकाव को फिर भी तूट सकता है, छुट सकता है आप युवान हैं, मैं क्या कहना चाहता हूँ, समझ सकते हैं, जिंदगी का सिर्फ एक लक्षे है कि मैं ये सोच कर बैठा हूँ, यहां अगर काम फोड़ कर आया हूँ, अपने शेहर में अपने माबाद को ये तसली देकर आया हूँ, कि पिताजी आप किर्याना की दुकान पर चीनी तोलते हूँगे, तो आप सोचते रहेगा कि आपका बेटा शेहर ये है, काम याप हो कर आ जुन्ना आपके हाथ में, और एक और स्वस्ट करनों आपको, कि यहां पर्द्ध और पर्दिस्था आपके बेमाने दे करती है, कुछ और गया नहीं करता है, अलोचना से मत कर रहेगा, लोग कहते हैं, कमियां बताएंगे आपके इंदर, कुछ मैंदकों ने सोगन दखाई कि पहार की चोटी पर पढ़कर चड़कर रहेंगे, कोशिश की, सभी मैंदक एक साथ को रहेंगे, एक मैंदक फिर भी चलिए है, बात में पता लगा बहरा था, इसलिए कहना चाहता हूँ, कोई आपके बारे में कुछ भी कहे, कैसा भी कहता रहे है, अगर हमारा याना सही ह है, तो हम बता देंगे सामने वाले को, कि हम विश्चित और प्रकामियाभी की राह करें, दरिया तेरा वक्ती भर्वी ऐसान नहीं है मुझ पर, सुकुदर को कह रहे हैं, कि दरिया तेरा वक्ती भर्वी ऐसान नहीं है मुझ पर, मैंने जब भी पिया है, पहारो का सीना ची तो में पादू कहते जाना चाहता हूं दिखते सब के साथ होती है किसी को facts यार नहीं रहते है मैं आपको कर नहीं कोशिश करता हूं और भूल गया कि मुझे बहुत सिंग ने चील की या प्राइट कम की कोई बात नहीं इस थारत का अब कौन सा समेलन होगा कहां होगा मुझे यार नहीं देता कोई बात नहीं हंडरत प्रसेंट बता देना चाहता हूं कि facts के साहरे आप सपलता पा नहीं सकते सपलता को गदन facts कलेरेटी से बुलती है अकबर गाजनन कब हुआ बूल जाए तो काम चल जाएगा पर हुमायू को लड़कड़ा था हुआ राजाचों कहतने है लिजाना जाएगा से धांति क्यों का उत्तर जिसको आगे आ वो कब का उत्तर नहीं आने पर भी काम चल जाएगा दी प्याबात है इसलिए अपनी समझ को भिशित दी और अंत में एक बात कुछ लोगों को यह भी लगता है कि मैं जोग करता हूँ देरे पास वाक्त नहीं मिलता पता नहीं मैं कैसे प्यारी दरूँगा उनका क्या है वो तो शहर में रहते हैं सारा में पढ़ते ही रहते होंगी अगर किसी को ऐसा रखता है तो मैं उसको ली देर दिना चाहता हूँ धेर सारा पढ़ लेना समय निकाल कर यह सबता की जागती नहीं है सरवटे हैं दिली के अंदर कुछ लोगों ने दो हजार दो में अपरा दिली उनके पास मावाप हर मेने लास में दस पंदरा अग्दीस अजार पे बेज़ देते हैं और अभी पता लगता है कि वो इस साल का विक्री दिली है इस साल का यह स्क्रीक एक्जाम भी पुद्वा देना है इतने सालों तक लगातार पढ़कर भी वो समय पूरा होने के बाव जो भी काम्याद नहीं है उसके और कुछ लोग जो बहुत कम समय देते हैं वो भी सिलेक्ट हो जाते हैं वज़े ही गए कि वो यह अच्छे गंग से जानते हैं कि मैं जब नारीश शक्ति कर्म पर लिखूंगा तो मुझे किसी बहुत परशित मेदा का इपना चाहूँगा या इनका नाम देने से पहले मुझे मेरी मा के बारे में अपनी बेहन के बारे में सोचना है जबना उनको सोचके दिख सकता हूँ तो फिर मुझे बड़े उधादू की जोड़ी है अपने आस्वा से शुब कुझे हैं और एक और चीज इंटर्डिस्प्लिनरी अप्रोच अंतर विश्यात्मक समंद का महाँ बहुँ ज़री है आप राजन की विज्ञान का फूर्ट पर लिखते हैं और दर्शन सास्तर आपका दूसरा विश्य है और अगर आपके पास प्रेटो पर लिखते के लिए राजन की क्यान की कुछ आता है वो आप दर्शन सास्तर की बाद को उसमें गालना सेखिए जो इंसान जितने ज़दा फलक पता सकता है जितने ज़दा आप पता सकता है ये दुनिया उसको चुना पसंद करती है जब मुझे पता हो ना कि सामने जो शत्र हो है वो केवल चाकू लेकर आएगा और मैं केवल चाकू लेकर रणने चला जाओं तो ते महीं है कि मजीद कर आओगा या भार कर आओगा पर जब मुझे पता हो कि सामने वाला तो चाकू लेकर याएगा पर मैं तो चाकू के साथ, बंदू के साथ, तीर के साथ, कमान के साथ, भाले के साथ सभी प्रकार की चीज़ों से लेस ओकर जाओंगा तो दिश्चित तोर पर इस विश्वास के साथ, लिपड़ा रह सकता हूँ उनके सामने कि मैं उनसे ज़्यादा शशक्त हूँ, मेरे पास ज़्यादा आयाम है कहने को, लिखने को और बोलने को कभी भी किसी भी चीज़ के सामने घबराईये हैं, आपको कोई चीज नहीं आत्मी पूछी, अभी व्यक्ती से जो इंसान कमजोर होता है वाँ इत्त आती है, बहुत से लोगों को लगता होगा, कि मैं मन में सोचता तो बहुत हों पर जब मैं मन्स पर जड़ता हूँ, तो म कर दाज मैल के पास कोई कोड़ी, विकलान और गुरूप यक्ती खड़ा है, तो मुझे वो जादा सुनकर लगेगा, क्योंकि वो अभी यक्त करना जानता है और दाज मैल बोल करना है, मेरे सामने, मैंने अभी देखा है, जुन्होंने सबसे बढ़े वावा की है, निश्य द्रस्टी पारित, कर इंका फ्लैटे है, मुझे याद आगे, इंसे बात करते हूँ, कर इंका फ्लैटे है, और हम आप लोग यहां मुझूद है, निश्य पारित, मैंने पढ़ा ती रिशक्त जन्हों का पी सम्मान होगा, तो मैं आप लोगों की हिम्मत के साथ मेरे पीछे और इसाथी जो लोग आँखों से देख सकते हैं, उनको बता देना चाहता हूँ, मज़ा तक नहीं है, जब आप सूने का चम्मच लेकर पैदा हों, और सारी चीज़ें आपके आसपास हो, और आप काम्याब होकर दिखा देए, जिन्दगी में काम्याबी का असली मज़ा त असली में काम्याबी का चम्मच भी नसीव नहीं हुआ, और लोग आपको पत्थर लेकें, और फिर भी आपके पीछ में से दिकल कर सिद्ग कर दो की देखो, मैं काम्याब होने के लिए पैदा हूँ, तुझे दिल तोड़ने का हुनर आता है, तो मुझे तूटकर जुड़ मुझे तूटकर जुड़ने का हुनर आता है, मेरे पंखों को कतरने की जरूरत ये क्या, मुझे तो बिल पंखों के उड़ने का हुनर है, हम उठेंगे, हम उठेंगे, हर महाओं से उठेंगे, हमें नहीं मालूम कि हमारी चाहिए है, हमें मतलब नहीं है कि हमी अमीर है या गरीब हैं, हमें पता नहीं है कि हम दस्वी में कितने परसेंट नमबर लाए थे, हमें पता नहीं है कि मेरा मीडियम हिंदी है या अध्रेजी है, पर बस पता है, तो एक बात का पता है, कि अब मैं पत्यों की प्रिच्शागरी लिकला हूँ, मैं आम बच्चों की दरें काम आने के बात, दोस्तों के बीच, अपने प्रिवारवानों के बीच, उतकर्श की इस संस्ता के बारे में इतनी बात करे दिये है, उनके निर्मन जी के बीच जब भी जामगा, तो हस्ता हुआ जामगा, कामगा बच्चाए अध्र के लिए सबीने कुछ बोला है, मैं तो जिस बात से सबसे ज़्यादा प्रवालित हों, जो मुझे लगता है, कि सबसे ज़्यादा कीम्ती चीज़ है, आपके लिए भी, मेरे लिए भी, हर उस इंसान के लिए जो आज की इस जिंदगी में जीना चाहता है, वो यह है कि हम सदा मुस्कुराते हैं, बहुत छोड़ी को गुली के पत्ते भी नसीब में प्रवते हैं, यह विदर मना है, यह विदर मना है कि सान्या मिर्जा का स्विमिंग पूल में नहाती हुई का फोटो लेने के लिए फोटोग्राफर को 90,000 उपे हलीकोप्टर कर फोटोशूप करने के लिए दे दी जाते हैं, और एंका बा है और आप अपना रस्ता सुनने का समख्य रखते हैं, तो मैं आपके साथ खड़ाओकर हर उस चुनोती को कह देना चाहता हूं कि हम बर जाएं लागे, हमें रोगने की कोशिश मत परो, एक बार उस चुनोती की आंकों में आंक के लाग कर हम यह पता देना चाहते हैं कि मैं इसी कशितर से, इसी माभोग से, इसी प्रश्च भूमी से, इसी वीडियम से, इसी पर्सेंटेट से, बिना चेक चेक लेए, स्वैप पड़ूगा, और जब मैं पड़ूगा न, तो सारे लोग मेरे आगे खड़े होंगे, और मेरे नहीं से तालिया बजाने के लिए बग़ से निकल कराता, मैंने लाइने पीछे कर रहने के लिए जनम नहीं लिया, मैं चाहता हूँ कि मैं जिन्दगी में उन लोगों में शुमाद हूँ जो आगे हैं, जना सा सोच का प्रिवर्टन करने की फिरूरत है, बिंद्रो मैं फिर कहते ना चाहता हूँ, अन्तमे, इस जिन इक्षा के लिए कसम भाई है, तो मेरी अन्ति, जो सत्य होगा मेरा, वो मेरी जीत के साथ होगा, सच मुझ अगर आप ऐसा करेंगे, तो अग्मी पार, यहां आपका नंगर होगा, और आपको इस सुनने के लिए लिए लोगों, मैं उमीद करता हूँ, मैं उमीद करता हूँ, कि आप सब कसमे, जो तालियों के मातिम से आप मुझे दे रहे हैं, यह मुझे देते रहे, मैं सदा, आपके साथ हूँ, जब भी आपको लगे, कि मुझे कोई भी प्रशानी है, आप मुझे पूछ सकते हैं, वक्त, समय का तकाजा थोड़ा सा देर कर सकता है, पर आपको जवाब जरूर मिलेगा, क्योंकि मैं अपने आप नहीं कहना चाता, पर जो मेरे साथी हैं, जो मुझे से पूछते हैं, या मुझे से बात करते हैं, वो जानते हैं, कि मैं अभी भी उन लोगों का रणी हूँ, उन लोगों का एहसान मत हूँ, जिनकी तक मुझे रखना मड़ेगा, मेरे पिता के माते पर आई, उन पसीने की कुंदों को जो मेरे साल तर साल डिगरी बढ़ने के साथ साथ बढ़ी होती हैं, अपनी मान की उस मेहनत को जो दरियां और स्वेखरब उनके मिझे पढ़ाती हैं, अपने दोस्तों की शुप कामना हो और जब इन सब को रखना तो दहीं जा करें कि तुछ सा परियास मेरा नजर आएगा, इसलिए अपनों से जुड़िएगा, अपनों की मजबूरियों को, उनकी उमीदों को, उनकी अपेच्छा को जान में रखिएगा, कभी मत सोचिएगा कि शोपी मोज का कद कैसे बढ़ नहीं हो जाता, तो लिश्चित तोर पर अगर आप ऐसा करेंगे, तो जिस दिन आपके रिता किसी मंदिर में बेंडिंग बजाएंगे, वो ये दुआ नहीं मांगेंगे कि ये बगवान अगले जनमे मुझे खुब सारा पैसा देना, अपनी से जारा पैसा देना, वो ये द करते हिए, करते हिए, हर हाल ने सूरज अपना है, इसरोज ये धावा करते हिएए, हम एजनून जब चलेंगे, दुनिया में बजाना करतेंगे, किस्ती को बचाना मता रकार गयां, वात अपनी तुजी है, दुफान पलग कर रखतेगा, जिस रोज आपकेंगे, झाल झाल